अंतरिक्ष में भारत का नाम रोशन करने वाले mission Mangalyaan पर बन रही फिल्म mission mangal का ट्रेलर रिलीज हो गया है। इस फिल्म में बॉलीवुड अभिनेता Akshay Kumar वैज्ञानिक राकेश धवन की भूमिका में नजर आएंगे, जिन्होंने साल 2013 में भारत की ओर मार्स पर पहला सैटेलाइट भेजने का सपना पूरा किया था। वहीं अभिनेत्री Vidya Balan तारा शिंदे की भूमिका में हैं, जो इस प्रोजेक्ट में राकेश धवन के साथ थीं। इसके अलावा Sonakshi Sinha, Taapsee Pannu, Nithya Menen, Kirti Kulhari और Sharman Joshi इस प्रोजेक्ट की टीम में नजर आएंगे। यह फिल्म सच्ची कहानी पर आधारित है, इसमें केवल कुछ रचनात्मक स्वतंत्रता ली गई है। यह कहानी है भारत के पहले मार्स मिशन यानी Mangalyaan की। इस फिल्म को बॉलीवुड की पहली स्पेस फिल्म बताया जा रहा है और भारत के उन गौरव पलों को फिल्म में समेटा गया है। फिल्म ISRO की उन महिला वैज्ञानिकों की कहानियों को बयां करती है जो अपने निजी जीवन और अंतरिक्ष एजेंसी के मंगल कार्यक्रम को लेकर अपनी प्रतिबद्धता के बीच बेहतरीन तालमेल बैठाती हैं। सो दोस्तों, आइए जानते हैं इस फिल्म की सच्ची घटना। यह भारत के पहले मंगल अभियान Mars orbiter mission पर आधारित है। इस परियोजना के अंतर्गत 5 नवंबर 2013 को 2:38 पर मंगल ग्रह की परिक्रमा करने के लिए आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा स्थित सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से PSLV C-25 की ओर से सैटेलाइट छोड़ा गया था। प्रतिष्ठित टाइम पत्रिका ने Mangalyaan को 2014 के सर्वश्रेष्ठ आविष्कारों में शामिल किया। बता दें कि इस मिशन के बाद भारत भी अब उन देशों में शामिल हो गया था जिन्होंने मंगल पर अपने यान भेजे हैं। खास बात यह है कि भारत पहले प्रयास में ही सफल होने वाला पहला देश था, क्योंकि इससे पहले करीब 2/3 अभियान असफल भी रहे। इसके अतिरिक्त ये मंगल पर भेजा गया सबसे सस्ता मिशन भी माना जाता है। इस वक्त भारत यह कारनामा करने वाला एशिया का पहला देश बन गया, क्योंकि इससे पहले चीन और जापान अपने मंगल अभियान में असफल रहे थे। इस मिशन को लेकर Akshay Kumar ने कहा था कि यह ISRO के 17 इंजीनियरों और वैज्ञानिकों की मेहनत का नतीजा है। इन महिला वैज्ञानिकों की इतनी सारी वास्तविक कहानियां सुनकर मुझे यह बड़ा अद्भुत लगा कैसे अपने घर को संभालने के साथ उन्होंने अपने काम को भी उतनी ही संजीदगी से निभाया। Cape of Good Films, a Hope Production और फॉक्स स्टार स्टूडियोज की ओर से प्रोड्यूस की गई mission mangal इस साल 15 अगस्त को रिलीज होने वाली है। अपना कीमती वक्त देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।